नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का prakhar selection adda में। मैं NK Singh आप सभी लोगों का हार्दिक हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। आशा और विश्वास करूंगा कि आप सभी लोगों की पढ़ाई लिखाई बहुत बेहतरीन तरीके से चल रहा होगा, बहुत सुचारू रूप से चल रहा होगा और प्रतिदिन सुपर टेट के बैच में लगातार आपको जितनी भी कक्षाएं बोली गई थी उन सारी कक्षाओं का आप आनंद ले रहे होंगे। आज एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक का हम अध्ययन करने वाले हैं जिसका नाम है human Heart, मानव हृदय, आपका दिल। आज हम आपके दिल को समझने की कोशिश करते हैं और यह भी समझने की कोशिश करते हैं कि इसका स्ट्रक्चर क्या है, इसकी संरचना कैसी है, कैसी ये दिखती है, और उसके पश्चात हम बात करेंगे कि दिल धड़कने के अलावा और क्या कार्यों को करता है और किस कार्य को संपादित करता है, उस पर भी हम बात करने वाले हैं। आमतौर पर ये जब टॉपिक हम पढ़ते हैं तो हम सोचते हैं कि कुछ ऐसी बातें करेंगे जो क्लास के माहौल को खुशनुमा बना देगा, लेकिन विश्वास मान के चलिएगा, बायोलॉजी यानी कि जीव विज्ञान का यह एक ऐसा टॉपिक है जहां से लगभग 500 प्रकार के प्रश्नों को उठाया जा सकता है, आपके सामने रखा जा सकता है। यह इतना कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है, ये इतना जटिल टॉपिक है कि आमतौर पे आप ये सोचते हैं कि human Heart का काम बड़ा सिंपली होगा, बहुत आसान होगा, धड़कता है हमारा हृदय और कुछ भी नहीं करता है। तो अभी जब मैं इसके फंक्शन पर आऊंगा, जब मैं इसके कार्यों को बताऊंगा, तब आपको समझ में आएगा कि ये कितना जटिल संरचना होती है और कैसे और किस स्थिति में कार्य करने का प्रयास करती है। लेकिन जो लोग भी आज के सेशन को देखेंगे, समझेंगे, निश्चित रूप से आज मैं आपको बता देता हूं कि कम से कम 500 प्रकार के प्रश्न वो अपनी झोली में रखने वाले हैं। लगभग 500 प्रकार के प्रश्नों को आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं यदि आप पूरा सेशन अच्छे तरीके से अटेंड करते हैं तो, क्योंकि मैं खुद नहीं बता सकता हूं कि इस टॉपिक से कितने क्वेश्चन जो हैं पूछे जाएंगे। चलिए बिना किसी भूमिका के शुरुआत करते हैं। एक फिगर लगा हुआ है और ये human Heart का फिगर लगा हुआ है और आमतौर पर और फिल्मों में जरूर देखते होंगे ये वाली संरचना, ठीक है, लाइनिंग क्या है ये लाइनिंग, अभी उन सारी चीजों पर मैं डिटेल से बात करूंगा। फिलहाल आपको मैं बता देना चाहता हूं, यहां पर एक शब्द लिखा गया है कार्डियोलॉजी।
कार्डियोलॉजी विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत human Heart का अध्ययन किया जाता है उसको कार्डियोलॉजी कहते हैं। कार्डियोलॉजी कुल मिलाकर एक विज्ञान है, एक Science है जिसके अंतर्गत पर्टिकुलर हम human Heart का अध्ययन करना प्रारंभ करते हैं। कुछ और फिगर मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आया हूं, जैसे कि ये स्ट्रक्चर आप देख पा रहे हैं। ये स्ट्रक्चर जो है बेसिकली इसी के तहत हम पढ़ने की कोशिश करेंगे human Heart को। human Heart कैसे कार्य करता है आप देख सकते हैं, इस कुछ इस प्रकार की संरचना में पाया जाता है। और यदि वास्तविक इमेज अगर आप देखने की कोशिश करते हैं तो वास्तविक इमेज आपके थंबनेल में लगा होगा। ये आपका हृदय है, कुछ इस तरीके से दिखता है। और इस हृदय को आप कहते हैं ये शंक्वाकार संरचना में है, बंद मुट्ठी के समान संरचना में है, जैसा भी है ये आप यहां पर देख सकते हैं, कुछ इस प्रकार की आकृति में होता है। और ये human Heart बेसिकली, ये मानव हृदय बेसिकली कहां पर पाया जाता है, तो पहले इसकी लोकेशन को भी समझने का प्रयास करिए। आमतौर पे आप दिल को बनाने की कोशिश करते हैं, इधर बनाएंगे, इधर बनाएंगे, किधर बनाना है ये भी अच्छे प्रकार से देख लीजिए। Science क्या कहता है कि Science में ये human Heart कहां पर पाया जाता है, तो बेसिकली ये जो हमारी रिब्स होती हैं, ये जो हमारी पसलियां होती हैं, इन पसलियों के बीच में ये पाया जाता है, इन पसलियों के बीच में पाया जाता है। लेकिन थोड़ा सा आप फिगर में देख सकते हैं इधर की तरफ ये झुका होता है। क्यों झुका होता है अभी मैं इस पर बात करूंगा जब मैं लंग्स पढ़ाऊंगा, जब मैं फेफड़ा पढ़ाऊंगा। तो फेफड़ा में एक कार्डियक नोज होता है, उस कार्डियक नोज की वजह से ये Heart जो होता है कुछ इधर साइड में ये झुका होता है। ठीक है, काफी लोग कमेंट्स कर रहे हैं, रेणु गुप्ता जी, हाँ टीजीटी के बारे में अभी मैं बात करूंगा, ठीक है, पहले क्लास को अच्छे से पढ़ा लेने दीजिए, उसके बाद मैं बात करूंगा। देखिए human Heart को मैं पढ़ाना प्रारंभ करूं उससे पहले कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन आपको पता होना चाहिए, कुछ बेसिक बातें आप अच्छे से पहले जान लीजिए। उस बेसिक बातों को जानने के बाद ही आप human Heart को पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। बेसिक बातें क्या हैं समझने का प्रयास करिए। मैं बार बार कहता हूं कि मेरा हक रक्त जो है, मेरा रुधिर जो होता है, ये रुधिर कहां पर बहता है, तो हमारा रक्त, हमारा ब्लड जो होता है वह हमारे रुधिर वाहिनियों में बहता है। ध्यान से समझना, एक एक कड़ी को ध्यान से समझने का प्रयास करिएगा। हमारे रुधिर वाहिनियों में, हमारे ब्लड वेसल्स में ये ब्लड जो होता है ये बहता है। रुधिर वाहिनियां जो होती हैं ये दो प्रकार की होती हैं। ब्लड वेसल्स जो होती हैं ये दो प्रकार की पाई जाती हैं। पहली प्रकार की जो ब्लड वेसल्स होती है उस ब्लड वेसल्स को धमनी कहा जाता है। क्या बोलते हैं? धमनी। धमनी को हम बोलते हैं आर्टरी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आर्टरी।
और दूसरी जो ब्लड वेसल्स है, जो दूसरी रुधिर वाहिनी है, जिसमें हमारा ब्लड फ्लो करता है, जिसमें हमारा रुधिर बहता है, इसको हम सिरा के नाम से संबोधित करते हैं। सिरा बोले तो इसको क्या बोलते हैं? इसको वेन्स कहते हैं। तो हमारा ब्लड कुल मिलाकर फ्लो कहां पर करता है? धमनियों में करता है और सिराओं में करता है। ध्यान से सुनते रहना, हमारा जो ब्लड है वो कहां पर फ्लो करता है? धमनियों में फ्लो करता है और सिराओं में फ्लो करता है। अब समस्या ये है कि कौन सा ऐसा ब्लड है जो धमनी में फ्लो करेगा और कौन सा ऐसा ब्लड है जो हमारे सिराओं में अर्थात हमारे वेन्स में फ्लो करेगा। तो ध्यान से एक एक करके सारी बातों को समझते चलना, लिखते चलना, पढ़ते चलना, तब जाकर बात बनेगी। देखिए, धमनियों में हमेशा और हमेशा जो रुधिर बहता है उस रुधिर को हम शुद्ध रुधिर कहते हैं। याद रखना, ऐसा रुधिर जो शुद्ध रुधिर हो, ऐसा रुधिर कहां पर बहता है? धमनियों में बहता है। ऐसा नहीं है कि इसमें आरओ के थ्रू ये गुजरता है। शुद्ध रुधिर ऐसा रुधिर होता है जो ऑक्सीजनेटेड होता है, जिसमें ऑक्सीजन पाया जाता है। ऐसा रुधिर जिसमें ऑक्सीजन पाया जाता है, जो ऑक्सीजनेटेड होता है, ऐसे रुधिर को हम शुद्ध रुधिर कहते हैं। यानी कि ऐसा रुधिर जिसमें ऑक्सीजन उपस्थित है, ऐसे रुधिर को आप शुद्ध रुधिर कहेंगे। और शुद्ध रुधिर का प्रवाह, शुद्ध रुधिर का परिवहन, शुद्ध रुधिर का परिसंचरण, शुद्ध रुधिर का ट्रांसपोर्टेशन किसके मदद से होता है? धमनियों की मदद से होता है। धमनी और सिरा में अंतर को भी स्पष्ट करते चलना। और सिराएं ऐसे रुधिर को लेकर जाती हैं जो अशुद्ध रुधिर का प्रवाह करती हैं, जो अशुद्ध रुधिर का प्रवाह करती हैं। अशुद्ध रुधिर क्या? क्या इसमें कूड़ा करकट भरा रहता है? क्यों ये अशुद्ध है? क्या लॉजिक है, क्या कारण है कि इसको हम अशुद्ध रुधिर कहते हैं, इसको हम इंप्योर ब्लड कहते हैं? इंप्योर ब्लड ऐसा ब्लड है जिसमें ऑक्सीजन नहीं पाया जाता या फिर इसमें कार्बन डाइऑक्साइड पाया जाता है। I repeat, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, फिर से सुन लेना सारी बातों को ध्यान से। ऐसा रुधिर जिसमें ऑक्सीजन नहीं पाया जाता या फिर उसमें कार्बन डाइऑक्साइड पाया जाता है, ऐसे रुधिर को हम अशुद्ध रुधिर कहते हैं, ऐसे रुधिर को हम इंप्योर ब्लड कहते हैं। और ये इंप्योर ब्लड जो होता है, ये कौन सी रुधिर वाहिना, कौन सी रुधिर वाहिनियों के माध्यम से जाता है? सिराओं की मदद से जाता है, वेन्स की मदद से जाता है। ये पॉइंट आपको समझ में आ जाना चाहिए। अब यहां पर ध्यान से मेरी बात को सुनना, ध्यान से सारे पॉइंट्स को समझते चलना, कन्वर्सेशन थोड़ा सा कम कर लीजिए, ठीक है। हाँ, कन्वर्सेशन थोड़ा सा कम कर दीजिए मेरे भाई, बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, तो ध्यान से एकाग्रचित होकर समझने का प्रयास करना, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं, ये जो धमनी होती है, धमनी के विषय में कुछ और पॉइंट को समझना। ये जो धमनी होती है, अगर ये शुद्ध रुधिर को लेकर जाती है तो क्या इसका कोई अपवाद है? बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप पेपर उठाकर देखेंगे तो शायद ही कोई किसी आयोग के द्वारा ऐसा पेपर लिया गया हो जहां से यहां से प्रश्न न पूछा गया हो। इसका अपवाद क्या है? अपवाद इसका होता है फुफ्फुस धमनी। ध्यान से सुनना, अपवाद इसका होता है फुफ्फुस धमनी, या इसको बोलते हैं क्या इंग्लिश में, इसको इंग्लिश में बोलते हैं पल्मोनरी, इसको बोलते हैं पल्मोनरी आर्टरी बोलते हैं, पल्मोनरी आर्टरी कहते हैं। फुफ्फुस धमनी ऐसी धमनी होती है, पल्मोनरी आर्टरी ऐसी आर्टरी होती है जो धमनियों में अपवाद होती है। अपवाद का मतलब यह हुआ, एक्सेप्शन का मतलब यह हुआ कि सारी धमनियों में शुद्ध रुधिर का प्रवाह होता है, सारी धमनियों में शुद्ध रुधिर का प्रवाह होता है, लेकिन याद रखना पल्मोनरी आर्टरी फुफ्फुस धमनी ऐसी एकमात्र धमनी पाई जाती है, ऐसी एकमात्र धमनी पाई जाती है जिससे कौन सा रुधिर बहता है? अशुद्ध रुधिर। लेकिन ये चीज तो आपने याद कर लिया, ये चीज तो रट लिया आपने, लेकिन अगर मैं आपसे ये सवाल पूछ दूं कि ये बता दो कि ये पल्मोनरी आर्टरी कहां पर पाई जाती है, ये फुफ्फुस धमनी कहां पर पाई जाती है और कहां से कहां पर अशुद्ध रुधिर को लेकर जाती है, तो इसका उत्तर आपको जब मैं human Heart का स्ट्रक्चर दिखाऊंगा तब आपको बात समझ में आएगी। और ठीक इसी प्रकार से सिराओं में भी एक अपवाद होता है, सिराओं में भी एक अपवाद है और उस अपवाद का नाम क्या है? फुफ्फुस सिरा। उस अपवाद का नाम क्या है? फुफ्फुस सिरा नाम है, या फिर इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं पल्मोनरी, इसको बोलते हैं पल्मोनरी वेन्स कहते हैं। क्या बोलते हैं भाई? पल्मोनरी वेन्स कहा जाता है या फिर फुफ्फुस सिरा कहा जाता है। दिमाग में एक लाइन, सारा कॉन्सेप्ट क्लियर। एक लाइन हमेशा याद रखना, कहीं भी फुफ्फुस शब्द लग जाए, कौन सा शब्द? फुफ्फुस। कहीं भी यदि फुफ्फुस शब्द लग जाए या पल्मोनरी शब्द लग जाए तो उसको अपवाद समझ लेना, उसको अपवाद समझ लेना, बात क्लियर हो जानी चाहिए। कहीं भी यदि पल्मोनरी शब्द लग जाएगा, कहीं भी यदि फुफ्फुस शब्द लग जाएगा तो वो अपवाद हो जाएगा। और पल्मोनरी और फुफ्फुस का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है फेफड़ा, इसका मतलब होता है लंग्स, यानी कि कहीं ना कहीं किसी न किसी प्रकार से वो हमारे लंग्स से, वह हमारे फेफड़े से रिलेट करता होगा। ध्यान से सुनना, ध्यान से सारे कॉन्सेप्ट को क्लियर करना। कहीं भी यदि फुफ्फुस शब्द लग जाए ना, कहीं भी यदि फुफ्फुस शब्द लग जाए ना, तो उसका मतलब फेफड़ा होता है। कैसे फेफड़ा होता है अभी मैं बात करूंगा, कैसे पल्मोनरी का मतलब फेफड़ा होता है अभी मैं बात करूंगा। साधारण बात मैंने ये कहा, साधारण बात मैंने आपको ये बताया कि धमनी और दो चीजें हैं। धमनी में शुद्ध रुधिर बहता है, सिराओं में अशुद्ध रुधिर बहता है। धमनी में ऑक्सीजन युक्त रुधिर बहता है, सिराओं में कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रुधिर बहता है। इसका अपवाद फुफ्फुस धमनी है और इसका अपवाद फुफ्फुस सिरा है। धमनी और सिराओं में और भी बहुत ढेर सारे अंतर हैं। जैसे अगर मैं आपसे कहूं, आपसे पूछूं कि ये बता दो कि आपके शरीर के ये बाहर, बाहर पाया जाने वाला, बाहर पाया जाने वाला ये क्या है, धमनी है कि सिरा है? धमनी है कि सिरा है? अगर मैं आपसे पूछूं कि सबसे बाहर पाया क्या जाता है, धमनी पाया जाता है कि सिरा पाया जाता है, तो आप यही बताइएगा कि सर ये बाहर जो पाया जाता है ये सिरा है। ये कौन सी ब्लड वेसल्स है? सिरा है। और जो शरीर के आंतरिक हिस्सों में पाई जाती है वो क्या होती है? तो शरीर के आंतरिक हिस्सों में पाई क्या जाती है? शरीर के आंतरिक हिस्सों में धमनी पाई जाती, आर्टरी पाई जाती है। अब कोई व्यक्ति जाता है, कहता जा रहा हूं मैं नस काट के मर जाऊंगा, है ना, नस काट के मर जाऊंगा, आत्महत्या करने का प्रयास करता है, सुसाइड करने का प्रयास करता है। और सुसाइड करने के प्रयास में वो क्या करता है? सुसाइड करने के प्रयास में वो अपने इसी सिरा को काटता है। सिराओं में क्या होता है? सिराओं में ब्लड का फ्लो, ब्लड का प्रेशर जो होता है वो कम होता है। ब्लड का फ्लो, ब्लड का प्रेशर जो होता है वो कम होता है। तो अगर सिरा जब कटेगी ना तो कहीं ना कहीं उसको मरने में टाइम लगेगा। अगर उसको मरना जल्दी है तो उसको धमनी काटना पड़ेगा। तो अगर कोई भी मरना चाहता है तो उससे कहो भाई सिरा को काटने से कुछ होने वाला नहीं है। सिरा काटेगा तो कम से कम पांच घंटा छह घंटा लगेगा शरीर का पूरा रुधिर बहने में, निकलने में। लेकिन जैसे अगर धमनी को कट, कट गई, अगर शरीर में धमनी कट गई तो फिर समस्या उत्पन्न हो जाएगी ज्यादा, क्योंकि इसका प्रेशर ज्यादा होता है। लगभग आधे घंटे के अंदर अंदर पूरा का पूरा शरीर से ब्लड क्या हो जाएगा, निकल जाएगा, काम खत्म। एक ही झटके में व्यक्ति गया। तो अगर आत्महत्या, मैं आत्महत्या को प्रेरित नहीं कर रहा हूं, पहली चीज मैं बता दे रहा हूं, लेकिन लोग नाटक करते हैं। अच्छा आत्महत्या करेंगे तो बता भी देंगे, देखो मैं आत्महत्या करने जा रहा हूं, मैं नस को काट को मरने जा रही हूं या मरने जा रहा हूं। तो उस स्थिति में मैं बता दे रहा हूं कि धमनी और सिरा में क्या बेसिक अंतर होता है, ये बेसिक अंतर आपको समझ में आ जाना चाहिए।
अब यहां पर ध्यान से मेरी बात समझना, धमनी के विषय में एक पॉइंट और याद रखना। जैसे मैंने बताया कि ये जो धमनी होता है यह शरीर के आंतरिक हिस्सों में पाई जाती है, यह शरीर के आंतरिक हिस्सों में पाई जाती है, आंतरिक हिस्सों में पाई जाती है, हमारे इंटरनल बॉडी पार्ट्स में पाई जाती है, शरीर के अंदर पाई जाती है। और ये जो सिरा होती है ना बाबू, ये सिरा जो है हमारे शरीर के बाहरी हिस्सों में पाई जाती है। अभी मैं आपको बताऊंगा कि ये बाहर पाई जाती है जो सिरा, इस सिरा में ब्लू कलर का, हल्का बैंगनी कलर का आपको दिखाई देती होगी। क्यों हल्के बैंगनी कलर की दिखाई देती होगी? क्योंकि अभी अभी मैंने बताया कि सिराएं जो हैं ये कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रुधिर को लेकर जाती हैं, ऑक्सीजन नहीं पाया जाता। ऑक्सीजन न पाए जाने की वजह से ये हल्के बैंगनी कलर की दिखती हैं, और जबकि इसमें ऑक्सीजन पाया जाता है, इस वजह से ऑक्सीजन इसमें पाया जाता है, इस वजह से जो होता है यह हमारे शरीर में लाल चटक रंग के रूप में दौड़ती है। एक बार सभी लोगों के मैं कमेंट्स देख लेता हूं। चलिए, कोई समस्या तो नहीं आ रही है कहीं से? कोई समस्या तो नहीं आ रही है? फालतू का कोई भी कमेंट्स ना करिए और एक दूसरे पर कोई भी दोषारोपण मत करिएगा, नहीं तो एक झटके में मैं ब्लॉक करूंगा। क्लास को प्लीज डिस्टर्ब करने की कोशिश ना करें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये धमनी और सिरा आपने सीख लिया। अब धमनी और सिरा का बेसिक कॉन्सेप्ट मैंने क्यों समझाने का प्रयास किया आपको? धमनी और सिरा का बेसिक कॉन्सेप्ट आपको मैंने इस वजह से समझाने का प्रयास किया क्योंकि बार-बार जब मैं human Heart पढ़ाऊंगा तो बार-बार धमनी शब्द आएगा, बार-बार सिरा शब्द आएगा, बार-बार पल्मोनरी आर्टरी शब्द आएगा, बार-बार पल्मोनरी वेन्स शब्द आएगा। तो ये पल्मोनरी आर्टरी, पल्मोनरी वेन्स है ना, ये क्या है, कैसे है, कहां पर पाए जाते हैं, कहां से कहां पर ब्लड को लेकर जाते हैं, इस बारे में आपको विधिवत ढंग से जानकारी हो जाएगी। बात समझ में आ गई? चलिए अब human Heart के टॉपिक को शुरुआत करते हैं, ठीक है। अभी मैंने कुछ पढ़ाया नहीं है आपको, अभी मैंने एक बेस तैयार किया है, एक बेस तैयार किया है, क्योंकि मेरी आदत है कि जब तक किसी भी चीज को, मैं बार-बार कहता हूं कि विज्ञान याद करने की वाली चीज नहीं है, विज्ञान समझने वाली चीज है। तो इस वजह से विज्ञान को समझने की कोशिश किया करिए। विज्ञान को जितना बेहतरी के साथ आप समझेंगे उतना ही आप क्वेश्चन को कर पाने में समर्थ होंगे। अगर आपको बेहतर तरीके से क्वेश्चंस को करना है तो आप विज्ञान को समझने की कोशिश करिए। Science बहुत मजेदार सब्जेक्ट होता है, बहुत ही इंटरेस्टेड टॉपिक होता है, बशर्ते जब उसको समझा जाए तब। अब human Heart के बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन। human Heart जो होता है, मानव हृदय जो होता है, यह 12 सेंटीमीटर लंबा होता है, 9 सेंटीमीटर चौड़ा होता है। कहा जाए कि आपका दिल कितना बड़ा है तो कितना बड़ा दिल होता है उस पर मैं बात कर रहा हूं। 12 सेंटीमीटर लंबा और 9 सेंटीमीटर चौड़ा और भारी कितना होता है आपका हार्ट? ये हार्ट भारी होता है 300 ग्राम का। कितना होता है भाई? 300 ग्राम का होता है। ये 300 ग्राम दिमाग में आ जाना चाहिए आपका। क्यों? क्योंकि कभी-कभी डायरेक्ट वजन पूछ लेता है। वजन पूछ लेगा, ये बताओ लीवर का वजन कितना होता है, यकृत का वजन कितना होता है? तो यकृत का वजन होता है डेढ़ से लेकर दो केजी के मध्य में। ह्यूमन ब्रेन, मानव मस्तिष्क का वजन कितना होता है? तो 1400 ग्राम होता है। कितना होता है? 1400 ग्राम होता है। आपके हृदय, आपके दिल का वजन कितना होता है? तो आपके दिल का वजन होता है 300 ग्राम। कितना होता है? 300 ग्राम। तो ये सारी बातें आपको ऐसे ही रिकॉल करके आनी चाहिए, ऐसे ही आपको याद होनी चाहिए। human Heart को, मानव हृदय को, मानव हृदय को सुरक्षा प्रदान करने वाली, सुरक्षा प्रदान करने वाली जो झिल्ली होती है, जो मेम्ब्रेन होती है, इसको पेरिकार्डियम कहते हैं। ध्यान से सुनना, पेरी शब्द का मतलब क्या है? पेरी का मतलब है चारों ओर, चारों तरफ से। और कार्डियम का मतलब क्या होता है? अभी अभी मैंने बताया आपको, हृदय होता है। कार्डियम का मतलब क्या होता है? हृदय होता है। तभी तो आपने सीखा है कि विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत, विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत हम हृदय का अध्ययन करते हैं, वो क्या कहलाता है? कार्डियोलॉजी। यहाँ पे कार्डियो शब्द लगा है ना, कार्डियो शब्द लगा है, तो कहीं भी यदि कार्डियो शब्द लग जाएगा तो आपके दिमाग में ये चीज आ जानी चाहिए, कार्डियो का मतलब ही होता है क्या? हृदय, है ना। तो यहाँ पर मैंने इसी वजह से लिखा है कि हमारे हृदय के चारों ओर सुरक्षा प्रदान करने वाली जो झिल्ली होती है इसको पेरिकार्डियम कहते हैं। पेरी का मतलब होता है चारों ओर, कार्डियम का मतलब होता है हृदय। ये शब्द आपको समझ में आना चाहिए। जैसे अगर आपसे पूछ लिया जाए कि हमारी किडनी के चारों तरफ पाई जाने वाली झिल्ली का नाम पेरिटोनियम, हमारे मस्तिष्क के चारों तरफ पाई जाने वाली झिल्ली का नाम क्या होता है? कमेंट्स करिए, मैनिंजस। क्या नाम होता है? मेनिंजस। हमारे फेफड़े के चारों तरफ पाई जाने वाली झिल्ली का नाम कमेंट्स करेंगे क्या होता है? प्लूरा। क्या नाम होता है? प्लूरा। मैंने बताया है कम से कम 500 प्रकार के प्रश्नों को मैं सॉल्व कराऊंगा। जो लोग भी इस क्लास को अटेंड करेंगे 500 से 1000 प्रश्नों को कम से कम आपको मैं आपकी मुट्ठी मिला दूंगा।
बात समझ में आ रही? तो ये pericardium, very good Ruby Sharma ji, बहुत बढ़िया, काफी दिनों के बाद दर्शन हुए आपके। विशाल सिंह जी, सुषमा द्विवेदी, अतुल यादव, रिंकी कुशवाहा, सिमी मल्होत्रा, सब बास मेरे वीर और वीरांगनाएं। अब यहां पर समझना, ये पेरिकार्डियम तीन परतों में होता है। पेरिकार्डियम तीन परतों में होता है। ध्यान से समझना एक एक करके सारे पॉइंट्स को। जैसे अगर ये पेरिकार्डियम ना रहे तो अगर आपके हृदय को, आपके हार्ट को कोई झटका दे, कोई चोट पहुंचाने की कोशिश करे, तो ये पेरिकार्डियम क्या करता है, उससे सुरक्षा प्रदान करने का कार्य करता है। अब ये पेरिकार्डियम के तीन लेयर होते हैं। कोई भी झिल्ली है, कोई भी पतली पन्नी है, जैसे कि एक आ, मैं आ, पेपर ले लेता हूं, जैसे ये पेपर है, तो ये पेपर है, ये कितना भी पतला क्यों ना हो, इसके तीन लेयर होंगे, इसके तीन परत होंगे। एक सबसे इसके ऊपर वाला परत होगा, इसके नीचे वाला परत होगा और इसका एक मध्य परत होगा। तो इस झिल्ली के भी तीन परत होते हैं। इसका जो ऊपर वाला परत होता है इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं एक्टोकार्डियम कहते हैं। इसको हम एक्टोकार्डियम कहते हैं, एक्टोकार्डियम कहते हैं। इसका जो मध्य वाला परत होता है इसको मीजोकार्डियम कहते हैं, इसको मीजोकार्डियम कहा जाता है। और इसका जो सबसे लास्ट, सबसे आंतरिक हिस्सा होता है इसको एंडोकार्डियम कहते हैं। एक चीज पढ़िए, कई चीजों को तैयार करने की कोशिश करिए। कहीं भी यदि एक्टो शब्द लग जाए, कहीं भी यदि एक्टो शब्द लग जाए तो एक्टो का मतलब क्या होता है, सबसे ऊपरी, सबसे बाहरी। तो रटना नहीं है, समझना है। कार्डियम का मतलब क्या होता है, हृदय। तो हमारे हृदय का सबसे ऊपरी झिल्ली कौन सा होता है, एक्टो कार्डियम। मीजो का मतलब होता है मध्य और कार्डियम का मतलब क्या होता है, हृदय। यानी हृदय के मध्य में पाई जाने वाली जो मेम्ब्रेन होती है, झिल्ली होती है, इसको मीजोकार्डियम कहा जाता है। और हमारे और हमारे हृदय का सबसे निचला, सबसे आंतरिक हिस्से में जो झिल्ली पाई जाती है इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम एंडोकार्डियम कहते हैं। तो मैंने आपको बताया हृदय के चारों तरफ पाई जाने वाली झिल्ली का नाम क्या होता है, पेरिकार्डियम होता है। ये चीज आपको समझ में आना चाहिए। अब तीसरी बात आप समझना, तीसरा पॉइंट इसमें समझना, हमारा हृदय जो होता है, हमारा हृदय जो होता है यह बंद मुट्ठी के समान, ध्यान समझना, यह बंद मुट्ठी के समान, यह बंद मुट्ठी के समान, बंद मुट्ठी के समान यह संरचना होती है। लेकिन यह संरचना कैसी होती है, शंक्वाकार होती है, शंक्वाकार, हल्का शंक्वाकार। अभी जो थंबनेल में फोटो लगा है उस फोटो को यदि आप देखेंगे तो उस फोटो में आपको दिखेगा कि ये हल्का शंक्वाकार संरचना में आपका हृदय है।
कॉनिकल फॉर्म में है, यानी कि ऊपर की तरफ ये चौड़े आकार में है, लेकिन जैसे जैसे ये नीचे की तरफ आ रहा है हल्का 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 वो उसका शेप कम होता चला जा रहा है। इसी वजह से इस human Heart को, मानव हृदय को क्या कहा गया है कि यह कोनिकल फॉर्म में होता है, यानी कि हल्के शंक्वाकार संरचना पाया जाता है। अब यहां पर जो मैं पॉइंट्स बता रहा हूं ये सारे पॉइंट्स आपके एग्जाम में महत्वपूर्ण हैं। जैसे अगला पॉइंट्स आपसे पूछ लिया जाएगा, पूछा जाएगा कि मनुष्य का रुधिर परिसंचरण तंत्र कैसा होता है। जो ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, मनुष्य का जो रुधिर परिसंचरण तंत्र होता है, वह रुधिर परिसंचरण तंत्र कैसा होता है? तो आप बताइएगा सर, मनुष्य का जो रुधिर परिसंचरण तंत्र होता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वह बंद तथा दोहरे प्रकार का होता है, क्लोज्ड एंड डबल, है ना, बंद तथा दोहरा परिसंचरण तंत्र पाया जाता है मनुष्य का शरीर में। बंद तथा दोहरा क्यों? बंद तथा दोहरा क्यों? क्योंकि हमारे शरीर में ये जो रुधिर पाए जाते हैं, क्योंकि हमारे शरीर में ये जो रुधिर पाए जाते हैं, ये जो ब्लड पाए जाते हैं, ये हमेशा और हमेशा रुधिर वाहिनियों में ही फ्लो करते हैं। ये हमेशा और हमेशा रुधिर वाहिनियों में ही फ्लो करते हैं, बंद रहता है। जैसे आर्थ्रोपोडा संघ की बात करें, अगर हम तेलचट्टे की बात करें, केचुओं की बात करें, तो इन सब में क्या होता है, रुधिर वाहिनियां नहीं पाई जाती, उनके पूरे बॉडी में फ्लो होता रहता है ब्लड, है ना, जहां से जिसको रास्ता मिलता रहता है वहां से जाता रहता है। जैसे भाई रुधिर वाहिनियों को आप खेतों में पहुंचाने वाली, जो पानी को पहुंचाने वाली नाली होती है, उस तरीके से समझने का प्रयास करिए। और जब वो नाली नहीं रहेगी तो पानी क्या होगा, खेत में बहता रहेगा, चलता रहेगा। हमारे बॉडी में ब्लड क्या होता है, वो बंद रहता है, हमेशा वो रुधिर वाहिनियों में ही फ्लो करेगा, हमेशा और हमेशा वो रुधिर वाहिनियों में ही फ्लो करेगा, इसी वजह से इसको बंद कहा गया है। और कोई कमेंट्स करके हमको बताइए कि इसको दोहरा क्यों कहा जाता है। मनुष्य का जो ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, कौन ऐसा वीर और वीरांगना है जो ये बताएगा कि ये दोहरा है? कमेंट्स करेंगे, बताइए भाई, एक बार सभी लोग कमेंट्स करके बताने का प्रयास करिएगा कि आप ये बताइए कि मनुष्य के रुधिर परिसंचरण तंत्र को दोहरा क्यों कहा जाता है। काव्या पटेल जी, सीमा नागर जी, प्रतिमा वर्मा, शिव प्रकाश जी, हाँ अमित कनौजिया जी, दोहरी संरचना जी बिल्कुल भाई, अमन जी, हृदय सर फिजिक्स जी, जी बिल्कुल क्लास चलेगी, परेशान मत होइए। मैंने आपसे पूछा कि मनुष्य के शरीर में पाया जाने वाला ये जो हृदय होता है, इसके दोहरा हम क्यों कहते हैं, दोहरा परिसंचरण तंत्र?
याद रखना, हमारे हृदय में ब्लड दो बार आता है। हमारे हृदय में ब्लड कितनी बार आता है? दो बार आता है। हमारे हृदय में ब्लड कितनी बार दो आता है? दो। Heart और किडनी में प्यूरिफिकेशन होता है। जी बिल्कुल नहीं विशाल सिंह जी, एक बार आता है Heart में ब्लड और एक बार Heart से बाहर जाता है। बिल्कुल तमन्ना जी, याद रखना, बहुत बढ़िया तमन्ना जी, शाबाश, ठीक है, याद रखना हमारे हृदय में ब्लड कितनी बार आता है? दो बार आता है। और that's the reason behind that, इसी वजह से, इसी कारण से हम ये कहते हैं कि मनुष्य का जो रुधिर परिसंचरण तंत्र पाया जाता है वो कैसा होता है? वो दोहरा होता है। अब ये इस बात को याद रखना, अभी इस बात को यहीं पर याद रखना और होल्ड किए रहना। अभी जब मैं आगे बढ़ूंगा और human Heart का स्ट्रक्चर दिखाऊंगा तो आपको आगे की बातें समझ में आएगी कैसे Heart में दो बार आ रहा है। अभी इस बात को आप अपने दिमाग में होल्ड रखिएगा कि मनुष्य के Heart में, मनुष्य के हृदय में ये जो रुधिर आता है कितनी बार आता है? दो बार। इसी वजह से मनुष्य के रुधिर परिसंचरण तंत्र को बंद तथा दोहरा कहा जाता है। और मनुष्य के ये बंद तथा दोहरा जो रुधिर परिसंचरण तंत्र है उसको कहने वाले वैज्ञानिक का नाम क्या है? उनका नाम है विल, उनका नाम क्या है? विलियम हार्वे। उनका नाम क्या है? William Harvey. William Harvey ने कहा था, विलियम हार्वे ने कहा था कि रुधिर परिसंचरण तंत्र कैसा होता है? बंद तथा दोहरे प्रकार का होता है। यहां पर मैंने विलियम हार्वे का नाम इस वजह से लिख दिया है कि आप कार्ल लैंडस्टीनर साहब के साथ में कंफ्यूजन की स्थिति में ना आए। कार्ल लैंडस्टीनर साहब वह वैज्ञानिक हैं जो रुधिर वर्ग, अभी मैंने पीछे पढ़ाया आपको, रुधिर वर्ग की खोज किया था, ए बी ए बी ओ, है ना। और यहां पर विलियम हार्वे ने ये रुधिर परिसंचरण तंत्र को खोजा था और बताया मनुष्य का रुधिर परिसंचरण तंत्र बंद तथा दोहरा होता है। चलिए अब आगे बात कर लेते हैं, अब आगे बात कर लेते हैं human Heart का स्ट्रक्चर में मैं बात करूं इससे पहले दो तीन बातें और याद रखना। देखिए human Heart में दो बातें आप पढ़ेंगे, ठीक है, दो बातें आप पढ़ेंगे। एक होता है आलिंद, है ना, एक होता है आलिंद, एक होता है आलिंद, एक शब्द पढ़ेंगे आलिंद। इस आलिंद को एट्रियम कहा जाता है। इस आलिंद को क्या बोलते हैं? एट्रियम कहा जाता है। और दूसरा शब्द होता है निलय। दूसरा शब्द कौन सा होता है? निलय। और निलय को क्या बोलते हैं? इसको वेंट्रिकल कहा जाता है। आलिंद और निलय जैसी दो संरचनाएं पाई जाती हैं। पहले मैं एक एक करके सारी कड़ियों को तोड़कर समझा दूं आपको, इसके बाद जब मैं जोड़ूंगा ना तो human Heart आपको बहुत आसान लगेगा। ये एक जटिल टॉपिक आपको बहुत आसान लगेगा, विश्वास मान के चलिए, ठीक है। बस सारी कड़ियों को जो मैं तोड़ रहा हूं उसको समझने का प्रयास करिए। आलिंद होता है और क्या होता है? निलय होता है। एट्रियम होता है और क्या होता है? वेंट्रिकल होता है।
आलिंद और निलय के विषय में पहली बात आप समझने का प्रयास करिएगा। जैसे मान लीजिए, जैसे मान लीजिए एक छोटी सी कहानी समझ चाहिए कि जैसे मान लीजिए एक पिता के चार पुत्र थे और चारों पुत्रों में यहाँ पर पहले अच्छी चारों पुत्रों में बनती थी और नीचे उन्होंने दो कमरे बना दिए और इन दोनों कमरों में कहा कि दो दो भाई एडजस्ट कर ले, है ना। ध्यान से समझना इस कहानी को। एक पिता के चार पुत्र थे और उन्होंने कहा कि दो दो भाई एक एक कमरे में रह के एडजस्टमेंट कर ले, रहने लगे वो सारे लोग। लेकिन फिर आपस में बनी नहीं उनकी, आपस में बनी नहीं जब उनकी, तो फिर उनको अलग से कमरा चाहिए, अलग से कमरा चाहिए, कहीं पे और जगह थी नहीं, तो इसी के ऊपर एक और फ्लोर बन गया। इसी के ऊपर क्या हुआ, एक फ्लोर और बन गया। अब यहाँ पर चारों भाई रहने लगे। ये पहला भाई यहाँ पर पहले कमरे में, ये दूसरे कमरे में रहने लगा, ये तीसरे कमरे में, ये चौथे कमरे में। बात समझ में आ गई? इन चारों कमरों में, अलग-अलग कमरों में चारों भाई अलग-अलग प्रकार से रहने लगे। अब आप ये सोच रहे होंगे सर ये human Heart में ये कहां से कमरा आ गया? बिल्कुल कमरा आ गया, बिल्कुल चेंबर आ गया। मनुष्य के हृदय में भी कमरे पाए जाते हैं, मनुष्य के हृदय में भी कोष्ठक पाए जाते हैं, मनुष्य के हृदय में भी चेंबर पाए जाते हैं। तभी तो आप अपने इस दिल में काफी लोगों को जगह दे देते हैं। एक आया, दूसरा आया, तीसरा आया, न जाने कितने लोग आएंगे, है ना। अगर आपके हृदय में रूम्स अवेलेबल नहीं होते, है ना, यहाँ पे आप लिख सकते हैं टू लेट, है ना, यानी कि काफी लोग यहाँ पर आ सकते हैं, है ना, काफी लोग आ सकते हैं अगर कमरे नहीं रहते अवेलेबल। और मजे की बात यह है कि ये कमरे हमेशा खाली रहते हैं, ये तो कमरा भर गया, लेकिन यहाँ पर जो आपका दिल होता है ये ऐसा है कि हमेशा कमरा यहाँ पे खाली ही रहता है। फिलहाल आपको मैं बता देता हूं कि जैसे चार कमरे बनाए गए वैसे आपके हृदय में चार कमरे पाए जाते हैं। कितने कमरे पाए जाते हैं? चार कमरे। अब यहां पर समझना बात, यहां पर ध्यान से समझना, ये जो ऊपर वाले कमरे हैं इन्हीं कमरों को आलिंद कहा जाता है। ये जो ऊपर वाले कमरे हैं इन्हीं कमरों को क्या बोलते हैं? बोलिए आलिंद। क्या बोलते हैं? आलिंद। यानी कि ये कमरा नंबर एक और कमरा नंबर जो दो है इसको आप क्या बोल सकते हैं? आलिंद कहेंगे। और ये जो नीचे के कमरे होते हैं ना बाबूजी, इसी को बोलते हैं निलय। हृदय के कितने चैम्बर होते हैं? हृदय में चार चैम्बर होते हैं, चार कोष्ठक पाए जाते हैं, चार चैम्बर पाए जाते हैं। कितने चैम्बर पाए जाते हैं? चार चैम्बर पाए जाते हैं। यहां पर आलिंद हो गया और यहां पर नीचे क्या हो गया? निलय। अब यहां पर एक आसान सी बात है, जो दाहिने तरफ होगा, वो दाहिना आलिंद हो जाएगा और जो बाएं तरफ होगा वो बायां आलिंद या निलय हो जाएगा। यही तो होता है, जो दाहिने तरफ होगा वो दाहिना आलिंद हो जाएगा और जो बाएं तरफ होगा वो बायां आलिंद हो जाएगा या बायां निलय हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप देखेंगे उन चारों कमरों को आप दाहिने आलिंद, दाहिने निलय, बायां आलिंद और बाएं निलय में विभक्त कर सकते हैं, बांट सकते हैं। चलिए इस चीज को थोड़ा सा लिखने का प्रयास करिएगा। ये आप हो, का हो जाएगा, इसको आप बोल सकते हैं दायां आलिंद, ठीक है, ये दायां आलिंद, और इसको आप बोल सकते हैं ये बायां आलिंद, ठीक है, इसको आप क्या बोल सकते हैं, बायां आलिंद बोल सकते हैं। ठीक इसी प्रकार से ये दायां निलय हो गया, दायां निलय हो गया, और ये क्या हो गया, बायां निलय हो गया, ये क्या हो गया, बायां निलय हो गया, ठीक है। अब जैसे आपने ये जान लिया कि आपके हृदय में कितने चैम्बर होते हैं, चार चैम्बर होते हैं, चार कोष्ठक पाए जाते हैं, चार चैम्बर पाए जाते हैं, चार चैम्बर पाए जाते हैं। इन चारों चैम्बर का आपने नामकरण कर दिया कि ऊपर वाले आलिंद होंगे और यहां पर दाहिना आलिंद, बायां आलिंद, दायां निलय और बायां निलय। अब इतनी बातें क्या किसी को कोई समस्या है, एक बार सभी लोग कमेंट्स करके हमको बता दीजिए। अब मैं आपको स्ट्रक्चर पर लेकर चलूं। अब आपने इतना सब कुछ सीख लिया है कि अब मैं आपको human Heart को आसानी से समझा सकता हूं, बता सकता हूं। एक बार सभी लोग थम्स अप करके प्लीज ये बता दीजिए कि यहां तक बातें क्लियर हो गई हैं। अगर यहां तक बातें क्लियर होंगी तभी आपको आगे समझ में आएगा, मजा आएगा। बहुत बढ़िया, हाँ ठीक है, बहुत बढ़िया। सुषमा द्विवेदी, शिव प्रकाश जी आ, समझ में आ गया, आशा रानी जी, चलिए सीसी, बहुत बढ़िया। हाँ, इसी तरीके से समझने का प्रयास करिए, इसी तरीके से बने रहिए, ठीक है। तो अभी तक मैंने बहुत बेसिक बातें बताई। human Heart 12 सेंटीमीटर लंबा, 9 सेंटीमीटर चौड़ा, 300 ग्राम भारी होता है। पेरिकार्डियम वह झिल्ली है, वह बाह्य आवरण है जो आपके हृदय को सुरक्षा प्रदान करेगी। विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत हम हृदय का अध्ययन करेंगे कार्डियोलॉजी कहलाएगा। पेरिकार्डियम के तीन हिस्से एक्टो, मीजो, एंडो। बंद मुट्ठी के समान होता है, शंक्वाकार संरचना होता है, बंद तथा दोहरा रुधिर परिसंचरण तंत्र होता है। विलियम हार्वे ने इसका खोज किया था। मनुष्य के शरीर में चार हृदय के कोष्ठक पाए जाते हैं। ऊपर वालों को आलिंद कहते हैं, नीचे वाले को क्या बोलते हैं, निलय कहते हैं। अब यहां पर जो मैं समझाने चल रहा हूं ध्यान से समझना।
यहां पर समझाने का मेरा लहजा जो तरीका होगा एकदम शुद्ध सामान्य तरीके से होगा, ताकि आपको साधारण तरीके से मेरी बातें समझ में आ जाए। जैसे human Heart बेसिकली अगर समझना हो तो मैं इस डायग्राम पे समझाने का प्रयास करूंगा, लेकिन इस डायग्राम पर बात बनेगी नहीं, इस डायग्राम पर आपको समझ में आएगा नहीं। तो पहले एक सामान्य सा फिगर लेते हैं, सामान्य सा चित्र लेते हैं और उस सामान्य से चित्र को आप पहले अच्छे से समझ जाइए। सामान्य से चित्र को आप अच्छे तरीके से समझ जाइए। जो बचपन से आप फिगर बनाते आ रहे होंगे दिल का, बचपन से फिगर जो दिल का बनाते आ रहे होंगे, वो दिल का फिगर कैसा होगा, कुछ इस तरीके से होता होगा आपका, है ना। जो दिल का फिगर आप बचपन से बनाते आ रहे होंगे, ये कुछ इसी तरीके से होता होगा। तो पहले मैं इसी पर आपका हृदय कैसे फंक्शन करता है, कैसे कार्य करता है, इस चीज को अच्छे से मैं समझा लूं। उसके बाद जो रियल इमेज है उस इमेज पर मैं लेकर आपको चलूंगा, शिफ्ट करूंगा, और उसके बाद उस पर आपको जब मैं समझाऊंगा तो एक एक करके सारी बातें समझ में आ जाएगी। ठीक है, बात समझ में आ रही है? हाँ, लोग कहते हैं ऐसा होता है जी, ठीक है। अरे सुषमा स्वराज जी बोले ये सर खान सर से बेस्ट हैं इनके सर, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। सबकी अपनी अपनी मान्यताएं हैं, सभी अध्यापक अच्छे हैं, सभी लोग अच्छे हैं और खान सर बड़े टीचर हैं, उनको सादर नमस्कार। चलिए अब मेरी बात को ध्यान से समझने का प्रयास करिए। ये human Heart जो होता है, मैंने अभी तक आपको बताया, हृदय के चारों तरफ जो पाया जाता है आवरण, इसको पेरिकार्डियम कहा जाता है। हृदय में बीच में एक दीवार पाई जाती है, हृदय के बीच में एक दीवार पाई जाती है, ये हृदय के बीच में पाई जाती है दीवार, और इस दीवार को क्या नाम देते हैं? हृदय के बीच में एक दीवार पाई जाती है और इस दीवार को क्या बोलते हैं? इसको सेप्टम कहते हैं मेरे भाई, याद रखना। बोलो मेरे साथ, बोलते रहो, कमेंट्स कर रहे हो ना, एक दूसरे का हाल चाल ले रहे हो ना, वो सब छोड़ दो, ये बात बोलो, सेप्टम। सेप्टम क्या है? हमारे हृदय को दो हिस्सों में बांटने का कार्य करेगा। सेप्टम हमारे जो है हृदय को दो हिस्सों में बांटने का कार्य करेगा। भाई मैंने आपको बताया, मैंने आपको यहां पर बताने का प्रयास किया है ना, मैंने आपको यहां पर बताने का प्रयास किया है ना कि चार भाई थे, अब चारों भाइयों में नहीं पटी तो अब क्या किए, ये बीच में एक दीवार उठा दिए कि न मैं तुमको देखूंगा और न तुम मेरे को देखना, है ना। यहां पर एक तीन में पट गई और दो चार में पट गया और बीच में क्या हो गया, यहां पर एक दीवार उठ गया और इसी दीवार का नाम क्या है, इसी दीवार को हमने क्या नाम दिया, सेप्टम। सेप्टम क्या करेगा, इस रूम नंबर दो चार को रूम नंबर एक तीन से विभक्त करेगा, अलग करेगा। बात समझ में आ गई? सेप्टम कहते हैं उसको। क्या बोलेंगे? सब्बास। क्या बोलेंगे उसको? सेप्टम। सेप्टम क्या करेगा, रूम नंबर एक तीन को रूम नंबर दो चार से क्या करेगा, अलग करेगा। अब ध्यान से सुनना मेरी बात, ध्यान से सुनना। अब यहां से क्वेश्चन बनना प्रारंभ होगा। देखो यहां पर हमारे Heart में एक दरवाजा पाया जाता है। अच्छा चलिए ठीक है, पहले यहीं पर बात समझने का प्रयास करिए। अब जैसे कि मैंने कहा कि एक तीन में पट रही है और दो चार में पट रहा है, एक तीन का दो चार से नहीं पट रहा था, इस वजह से बीच में दीवार। अब एक तीन में पट रही है तो बातचीत तो करेंगे, आएंगे जाएंगे। तो यहां पर क्या होता है, यहां पर क्या होता है, एक और तीन के बीच में तीन दरवाजे होते हैं, तीन दरवाजे होते हैं। इन तीन दरवाजों की सहायता से ये एक तीन से बातचीत करता है और दो चार के बीच में भी बातचीत होती है, लेकिन इनके बीच में दो दरवाजे हैं, थोड़ी सी कम बातचीत होती है तो दो ही दरवाजा ये लोग बनवाते हैं। ठीक है, बात समझना। इसके इसके बीच में तीन दरवाजे, इसके इसके बीच में तीन दो दरवाजे हैं। इन दरवाजों की विशेषता क्या होती है, इसको Heart में वाल्व कहा जाता है। इसको हृदय में क्या बोलते हैं भाई, वाल्व कहते हैं। वाल्व क्या बोलते हैं इसको, वाल्व कहा जाता है। वाल्व की क्या विशेषता है, वाल्व की ये विशेषता होती है कि इस वाल्व से होकर हमारा ब्लड जो है ये नीचे की तरफ आ सकता है, आ सकता है, लेकिन यदि ये ऊपर जाना चाहेगा तो नहीं जा सकता है। ध्यान से सुनना, यानी ये जो दरवाजा है, ये जो दरवाजा है, इस दरवाजे से ये एक वाला व्यक्ति तीसरे में एंट्री मार सकता है, लेकिन अगर तीन वाला चाहेगा एक में एंट्री मारना ना, कहेगा पैसा मैंने दिया है दरवाजे का, इस वजह से केवल मैं ही एंट्री मार सकता हूं। बात समझना, वाल्व की सबसे बड़ी विशेषता यही है। पैसा दिया था किसने, एक ने कहा कि केवल मैं आऊंगा तुम्हारे कमरे में, तुम नहीं आ सकते हो। ये दो वाला भी कहेगा चार से कि पैसा मैंने खर्च किया है, केवल और केवल मैं यहां पर एंट्री मारूंगा। तो ये वाल्व जो होता है वो हमारे ब्लड को यूनिडायरेक्शनल बनाता है, एक दिशी बनाता है। ध्यान से याद रखना, ये हमारे ब्लड को यूनिडायरेक्शनल बनाता है। ठीक है, बात समझ के आना कि ये पूरी तरीके से याद रखना कि ब्लड हमारा जब भी होगा नीचे की तरफ आएगा, नीचे की तरफ ही इस Heart में फ्लो करेगा। अगर ये नीचे से ऊपर की तरफ जाना चाहेगा तो नहीं। ठीक है, तो यहां पर इसी चीज को बना लीजिए।
इसी चीज को बना लीजिए कि यहां पर जो Heart जो होता है आपका, यहां पर, यहां पर याद रखना कि यहां पे मैंने बताया ना कि ये आलिंद है, ये आलिंद है, तो यहां पर कितने दरवाजे होते हैं? तीन। इन तीन दरवाजों को क्या बोलते हैं? ट्राइकस्पिड। क्या बोलते हैं? त्रिवलनी कपाट कहते हैं। और अभी अभी मैंने बताया इसके इसके बीच में कितने वाल्व होते हैं? दो होते हैं, यानी कि इसको आप क्या बोल सकते हैं? इसको आप बोल सकते हैं कि द्विवलनी कपाट। इसको आप क्या बोल सकते हैं? द्विवलनी कपाट बोल सकते हैं, यानी कि बाइकस्पिड वाल्व कह सकते हैं। ठीक है, एक बार कमेंट्स करके बताने का प्रयास करिए, क्या यहां पर समझ में आ गया? मैंने अभी तक यही बताया आपको कि ये दायां आलिंद है, मैंने अभी तक यही आपको बताया कि ये दायां आलिंद है, ये दायां आलिंद है, और मैंने ये बताया कि ये दायां निलय है, मैंने ये बताया आपको कि ये दायां निलय है, मैंने आपको बताया कि ये ट्राइकस्पिड वाल्व है, यानी कि इसको Hindi में बोलते हैं त्रिवलनी कपाट, इसको बोलते हैं त्रिवलनी कपाट। और यहां पर मैंने बताया है कि ये बायां आलिंद है, मैंने ये बताया कि ये बायां आलिंद है, बायां आलिंद है, और मैंने आपको ये बताया ये बायां निलय है, मैंने आपको ये बताया कि ये बायां निलय है, और यहां पर याद रखना इसको मैंने क्या कहा है? बाइकस्पिड वाल्व, यानी कि मैंने इसको कहा द्विवलनी कपाट। सवाल पूछा जाएगा आपसे, 500 प्रकार के जो मैंने सवाल आपसे बताए थे ना, वो 500 प्रकार के प्रश्न यहीं से पूछा जाना प्रारंभ होगा। पूछा जाएगा कि ये त्रिवलनी कपाट किसके और किसके बीच में पाया जाता है, तो दाहिने आलिंद और दाहिने निलय के बीच में ट्राइकस्पिड वाल्व पाया जाता है, त्रिवलनी कपाट पाया जाता है। अगर आपसे पूछा जाएगा कि द्विवलनी कपाट किसके और किसके बीच में पाया जाता है, तो बाएं आलिंद और बाएं निलय के बीच में द्विवलनी कपाट पाया जाता है, बाइकस्पिड वाल्व पाया जाता है। अब ध्यान से मेरी बात सुनना, अगर यहां पर मैं आपसे कहूं एक लाइन में बताओ कि ये human Heart जो होता है, ये मानव हृदय का काम क्या है, एक लाइन में डिफाइन करके हमको बताओ। चलो कमेंट्स करोगे सभी लोग कि human Heart का काम क्या होता है, human Heart का काम क्या होता है, मानव हृदय जो होता है वो काम क्या करता है। कमेंट्स करेंगे सभी लोग, बताइए बताइए human Heart का काम क्या होता है, human Heart का काम क्या होता है। कमेंट्स करेंगे सभी लोग, सभी लोग कमेंट्स करेंगे human Heart का काम क्या होता है। पंप करना, विशाल सिंह जी का आंसर आया, शाबाश मेरे भाई। ब्लड को बॉडी में पहुंचाना, पंप करना, बहुत बढ़िया। जो लोग भी आंसर कर रहे हैं बहुत बढ़िया। एक लाइन में उत्तर आपने दे दिया और वो उत्तर बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। human Heart क्या है? पंपिंग स्टेशन है। human Heart क्या है? पंपिंग स्टेशन है, पंपिंग स्टेशन का काम करता है।
यानी कि आपके बॉडी में आपके ब्लड को पंप करने का कार्य कौन करता है? तो ये Heart करता है। अच्छा, अब आपको समझ में नहीं आ रहा होगा सर ये पंप करने की आवश्यकता क्या पड़ गई। मान लीजिए, मान लीजिए ये यहाँ पर है, तीन से चार एक में या चार से एक में या दो से चार में पानी को अगर लेकर जाना है, जैसे कई मंजिला इमारत है, कई मंजिला इमारत यदि है और पानी को पहुंचाना है तो आप घरों में एक टुल्लू पंप यूज करते होंगे, एक टुल्लू पंप यूज करते हैं और इस टुल्लू पंप की सहायता से आप क्या करते हैं, दो मंजिला, चार मंजिला, दस मंजिला जो भी इमारत है उस इमारत तक आप पानी को क्या करते हैं, पहुंचा देते हैं। आपकी बॉडी में human Heart का भी काम यही होता है, आपके शरीर में human Heart का भी काम यही होता है। ये ब्लड को क्या करता है, आपकी बॉडी तक पहुंचाने। इतना बड़ा शरीर है यार, खा खा के इतना बड़ा अपना शरीर कर लिए हो, इतना बड़ा शरीर कर लिए हो, तो ये इतने बड़े शरीर में ये ब्लड कहां तक कैसे जाएगा? ब्लड क्या है? ब्लड एक प्रकार का तरल संयोजी ऊतक है, तरल है, तरल है, और हर एक तरल जो होता है उसमें बहाव पाया जाता है। पानी है, पानी का एक गुण है कि पानी में बहाव होगा, लेकिन यदि पानी के पीछे से फोर्स ना आए, जैसे नाली में है, नाली में है पानी, तो पानी क्या बहेगा? क्या पानी बहेगा? क्या नहीं बहेगा। जब तक पीछे से पानी धक्का नहीं देगा तब तक ये पानी बहेगा नहीं। पानी का ये गुण है कि वो बह सकता है, पीछे से उसको प्रेशर चाहिए। आपके नसों में, आपकी धमनियों में, आपकी शिराओं में ये ब्लड फ्लो कर रहा है, ये सही बात है, लेकिन वो कब तक फ्लो करेगा, वो कब तक जाएगा? जब तक उसके पीछे से कहीं ना कहीं से प्रेशर मिलता रहेगा तब तक। तो वो प्रेशर कौन बनाता है? वो प्रेशर बनाता है आपका हृदय। वो प्रेशर कौन बनाता है? वो प्रेशर आपका बनाता है Heart. ये हृदय जो होता है उस प्रेशर को क्रिएट करता है। ये एक प्रकार का पंपिंग स्टेशन है और ये उस प्रेशर को मेंटेन करके हमारे ब्लड को हमारे पूरे शरीर में फ्लो करता रहता है, भेजता रहता है। अब कैसे कार्य करता है समझना मेरी बात को ध्यान से, हर एक पॉइंट को ध्यान से, हर एक पॉइंट को समझने की कोशिश करना। देखना, मैं बार-बार कह रहा हूं कि पूरे सेशन के साथ में जुड़िएगा। जो भी वीडियो देख रहे हैं ना, उनसे मैं यही गुजारिश करूंगा, या तो वीडियो को तुरंत बंद करके हट जाएं अगर बिजी हैं तो, या तो अगर देख रहे हैं तो पूरे सेशन को आनंदित होकर देखिएगा, तभी मजा आएगा। अगर आप ये सोचेंगे कि नहीं दस मिनट में आप human Heart को समझ जाएंगे ना, तो दस मिनट में नहीं, दस सेकेंड में आप human Heart को समझ जाएंगे। लेकिन एक बार पूरी कंप्लीटली आप कार्डियोलॉजिस्ट की तरह, है ना, जो हृदय विशेषज्ञ होता है उसकी तरह पहले आप हृदय को अच्छे तरीके से समझने का प्रयास कर लीजिए, ठीक है। देखिए, अब ये आपका एक शरीर है, ठीक है, समझना मेरी बात को। आपका यहाँ पर एक शरीर है और शरीर की ये मान लीजिए एक कोशिका है, ठीक है। मान लीजिए आपके शरीर की यह एक सेल है, एक कोशिका है, एक सेल है, एक कोशिका है। यहीं से कहानी स्टार्ट होगी। अब कोशिका जो है, सेल जो है, आपका शरीर किससे बना है? कोशिकाओं से। और कोशिका तब तक कार्य करती रहेगी जब तक इसके पास क्या है, एटीपी है। जब तक इसके पास क्या है, ऊर्जा है। एटीपी बोले तो ऊर्जा, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। और कोशिका के पास ऊर्जा कब तक रहेगी? जब तक इसके पास ग्लूकोज रहेगा और क्या रहेगा, ऑक्सीजन रहेगा, ऑक्सीजन रहेगा। अब मान लीजिए इस कोशिका के पास ऑक्सीजन नहीं है, मान लीजिए इस कोशिका के पास ऑक्सीजन नहीं है, ऑक्सीजन नहीं है तो इसका मतलब दूसरा अर्थ क्या है कि इसके पास क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड है। इसका मतलब इसके पास क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड है, क्योंकि जब ऑक्सीजन की उपस्थिति में ग्लूकोज को तोड़ा जाता है तो कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है। तो ये कार्बन डाइऑक्साइड है, लेकिन जब तक ऑक्सीजन नहीं मिलेगा तब तक ग्लूकोज का विखंडन नहीं होगा, और तब तक ग्लूकोज का विखंडन नहीं होगा तब तक एटीपी नहीं मिलने वाली। अब ये ऑक्सीजन कैसे यहां पर पहुंचेगा, इस चीज को दिमाग लगाओ कि ये ऑक्सीजन कैसे इस कोशिका के पास पहुंचेगा, इसी चीज को दिमाग लगाओ। और जैसे होता है ना सुडोकू खेलते हैं ना, पहेली, इस पहेली को समझाने का प्रयास करो कि ये ऑक्सीजन युक्त रुधिर कैसे यहां पर पहुंचेगा आपकी कोशिका के पास। जैसे मैं इस समय लिख रहा हूं बोर्ड पर, बोर्ड पर यदि मैं लिख रहा हूं तो इसका मतलब है कि हमारे हाथों के कोशिकाओं के पास एनर्जी होगी कहीं ना कहीं से, और वो एनर्जी है अगर कहीं पे, तो आप ये बताइए कि ये ऑक्सीजन यहां पर होगा हमारी इस कोशिका के पास में, ऑक्सीजन कैसे पहुंचा? वेरी गुड, देखता हूं कैसे, हीमोग्लोबिन के थ्रू। अभी अभी सिंह जी कह रहे हैं ब्लड के द्वारा, ठीक है। चलिए बिल्कुल, श्रद्धा कुमार सिंह जी, शरद कुमार सिंह जी, बहुत बहुत धन्यवाद। बस मैं यही कहता हूं, साइंस जो है आप समझिए, है ना, समझिए। चलिए अब समझने का प्रयास करिए। अब यहां पर ध्यान से एक एक पॉइंट को समझने की कोशिश करना, ठीक है, ध्यान से समझने की कोशिश करना। यहां पर आपके हृदय में दो पाइप ऊपर की तरफ से लगी होती हैं और एक पाइप नीचे की तरफ से लगी होती है, एक पाइप नीचे की तरफ से लगी होती है। ऐसा क्यों होता है? दो पाइप ऊपर की तरफ से और एक पाइप नीचे की तरफ से क्यों लगी होती है? ऐसा इस वजह से ऊपर के ब्लड को ये पाइप लेकर आती है, अशुद्ध रुधिर को, और नीचे के ब्लड को ये लेकर आती है।
ये जो कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रुधिर होता है, ये कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रुधिर इन दोनों पाइप के थ्रू यहां पर आ जाता है, आपके हृदय में एंट्री मार देता है। इन दो पाइप, ऊपर की पाइपों की मदद से और एक नीचे की पाइपों की मदद से ये अशुद्ध रुधिर पहुंच गया आपके हृदय में। क्वेश्चन बन गया कि बताओ सबसे पहले रुधिर आपके हृदय के किस हिस्से में दस्तक देता है? तो आप बोलोगे दाहिने आलिंद में। ऊपर वाला हिस्सा कौन सा है? दाहिना आलिंद। दाहिने आलिंद में रुधिर सबसे पहले आया। दूसरा क्वेश्चन, वह रुधिर कैसा था? वह रुधिर कैसा था? तो वह रुधिर कैसा है? अशुद्ध है, इम्प्योर ब्लड है। सोचिए, समझिए, देखिए अब आप खुद ब खुद उसको आंसर को आप टिक कर ले रहे हैं। ये कैसा रुधिर है? ये इंप्योर ब्लड है। इंप्योर ब्लड का मतलब क्या है? इंप्योर ब्लड का मतलब है ऐसा ब्लड है जिसमें ऑक्सीजन नहीं उपस्थित है या उसमें कार्बन डाइऑक्साइड उपस्थित है। अब यहां पर समझना, ये जो दोनों पाइप होती हैं ना बाबू, इन दोनों पाइप को क्या बोलते हैं? इनको बोलते हैं दो अग्र महाशिरा, ठीक है, दो अग्र महाशिरा बोलते हैं, अग्र महाशिरा, अग्र महाशिरा। अभी मैं सारी चीजों को एक्सप्लेन करूंगा, लिखवाऊंगा, अभी पहले समझ लो। अग्र महाशिरा को बोलते हैं inferior, sorry superior vena cava. क्या बोलते हैं? Superior vena cava. दो अग्र महाशिराओं के द्वारा अशुद्ध ब्लड आया, और ये जो है ये कौन सा है? ये पश्च महाशिरा है। एक पश्च महाशिरा होती है, एक पश्च महाशिरा पाई जाती है। पश्च महाशिरा को बोलते हैं इंफीरियर वेना केवा। तो दो सुपीरियर वेना केवा, एक इंफीरियर वेना केवा के मदद से अशुद्ध रुधिर आ गया, अशुद्ध रुधिर आ गया। कहां पर आ गया? आपके दाहिने आलिंद में एंट्री दे दिया। अच्छी बात है, लेकिन यहां पर इस अशुद्ध है, इसमें यानी कि ऑक्सीजन नहीं है। मैं कहानी समझा रहा हूं आपको कि ये बताओ कि ये ऑक्सीजन कैसे इस कोशिका के पास पहुंचेगा। ये कोशिका बेचारा कह रहा है कि तुम कब आओगे, यानी कि ऐसा ब्लड कब आएगा जिस ऑक्सीजन है। ये बेचारा सूखता चला जा रहा है ऑक्सीजन की चाह में, ऑक्सीजन की चाह में ये बेचारा सूखता चला जा रहा है और कह रहा है कि अब मैं कोई काम उम नहीं करूंगा। भाई ऑक्सीजन नहीं रहेगा तो ग्लूकोज का विखंडन नहीं होगा, ग्लूकोज का विखंडन नहीं होगा तो एटीपी का उत्पादन नहीं होगा, एटीपी का उत्पादन नहीं होगा तो मतलब कार्य नहीं होगा, मतलब कार्य नहीं होगा। बात समझ में आ रही है? तो ये बेचारा कह रहा है कि मैं अब कोई काम धाम नहीं करूंगा, हड़ताल पे हूं, जब तक ऑक्सीजन नहीं पहुंचेगा मैं कोई भी काम नहीं करने वाला हूं।
और यहां पर ऐसा ब्लड अभी पहुंचा है जिसमें ऑक्सीजन नहीं है। तो अब ऑक्सीजन युक्त रुधिर कैसे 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 जाएगा? आपके हृदय की एक विशेषता होती है। आपके हृदय की विशेषता क्या होती है? आपका हृदय एक बार संकुचित होता है और दूसरी बार रिलैक्स होता है। एक बार सिकुड़ेगा और दूसरी बार फैलेगा। क्यों सिकुड़ता है, क्यों फैलेगा, अभी आगे चलकर मैं डिटेल से बताऊंगा कि आपके हार्ट में एक संरचना पाई जाती है जिसको एस ए नोड कहते हैं, साइनो आरिकुलर नोड कहते हैं। और ये साइनो आरिकुलर नोड जो होता है हृदय के संकुचन में, हृदय के प्रसरण में क्या करता है, सहायता करता है, मदद करता है। तो हृदय जो है आपका एक बार सिस्टोल करता है, दूसरी बार डायस्टोल करता है, एक बार संकुचित होता है और दूसरी बार क्या होता है, फैलता है। एक छोटी सी बात मैं समझा रहा हूं, जैसे यहां पर एक बॉटल है और इस बॉटल में पानी है। बॉटल में क्या है, पानी है। जैसे अगर मान लीजिए इस बॉटल को मैं प्रेस किया तो पानी देख रहे हैं छलक रहा है ना, बाहर आ गया है ना। यानी कि इस बॉटल को यदि मैं प्रेस करूंगा तो पानी क्या होगा, इसके मुंह से बाहर निकलेगा। अच्छा, अगर ये ढक्कन को मैं बंद कर दूं, अब मैं प्रेस करूं तो ये पानी अगर नहीं निकलेगा तो क्या होगा, ये बॉटल फट जाएगा। बात समझ में आ रही है मैं क्या समझाना चाह रहा हूं? मैं आपको ये बताया कि हृदय एक बार संकुचित होता है, दूसरी बार रिलैक्स होता है। अब जब यहां पर संकुचन होगा, कहां पर, दाहिने आलिंद में। जब दाहिना आलिंद संकुचित होगा, दाहिना आलिंद संकुचित होगा तो ये ब्लड कहां जाएगा, ये ब्लड बेचारा कहां जाएगा? अब आप खुद बताइए, ये ब्लड कहां जाएगा? ब्लड इधर नहीं आ सकता। क्यों नहीं इधर आ सकता? क्योंकि इधर पेरिकार्डियम की दीवार है। समझना, यहां से लेके यहां तक पेरिकार्डियम की दीवार है, ठीक है। ब्लड क्या इधर जा सकता, इधर जा सकता है? नहीं, ब्लड उधर भी नहीं जा सकता। क्यों नहीं जा सकता? क्योंकि इधर तो सेप्टम है ना मेरे भाई। क्या है सेप्टम? दीवाल। आप ही ने तो वो दीवार उठाई थी उन दोनों भाइयों के बीच में, कैसे आप भूल गए? तो ये ब्लड कहां पर आएगा? ये दरवाजा है, दरवाजा है, दरवाजा है। कितने दरवाजे हैं? तीन। ट्राइकस्पिड वाल्व है। इस ट्राइकस्पिड वाल्व से होते हुए ये जो अशुद्ध रुधिर है, ये अब कहां पर एंट्री मार दिया? ये एंट्री मार दिया दाहिने निलय में। कहां पर एंट्री मार दिया? इसने एंट्री मार दिया दाहिने निलय में। कहां पर एंट्री मार दिया? दाहिने निलय में। अब अशुद्ध रुधिर कहां पर आ गया? दाहिने निलय में। ध्यान से सुनते रहना कहानी, अब मजेदार आपको लग रही होगी। अब क्वेश्चन आपका बना, दाहिने आलिंद और दाहिने निलय में कैसा रुधिर पाया जाता है? तो दाहिने आलिंद और दाहिने निलय में अशुद्ध रुधिर पाया जाता है, इम्प्योर ब्लड पाया जाता है, अशुद्ध रुधिर पाया जाता है, ऑक्सीजन रहित रुधिर पाया जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रुधिर पाया जाता है, है ना। ये बात आपको समझ में आ गई। अब दूसरी अवस्था के दौरान क्या होगा? अच्छा, ये कोशिका भी वेट कर रहा है, तुम कब आओगे, है ना। वो पेंटिंग आपने देखी होगी ना, पीछे ट्रेन चलता रहता है, एक महिला रहती है, वो वेट करती रहती है, है ना, कि तुम कब आओगे। तो अभी ये कोशिका वेट कर रही है कि ऑक्सीजन आ जाए इसके पास, और अभी ब्लड में ही ऑक्सीजन नहीं आया, अभी ब्लड में ही ऑक्सीजन नहीं आया, तो ये ऑक्सीजन कैसे इस कोशिका तक पहुंचेगा? तो अब ये क्या होगा, दाहिना निलय संकुचित होगा। अब दाहिना निलय जब संकुचित होगा तो अब ये बताइए ब्लड किधर निकलेगा? ब्लड पेरिकार्डियम के थ्रू इधर नहीं जा सकता, ब्लड ऊपर नहीं जा सकता। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया है कि पैसा ज्यादा इसने दिया था। यहां पर इस वाल्व की ये विशेषता होती है, इन ट्राइकस्पिड वाल्व या बाइकस्पिड वाल्व की ये विशेषता होती कि ब्लड ऊपर से नीचे की तरफ आ सकता है, लेकिन अगर नीचे से ऊपर की तरफ जाना होगा तो नहीं जा पाएगा। तो ये ब्लड ऊपर भी नहीं जा सकता, तो ये ब्लड इधर भी नहीं जा सकता। क्यों? क्योंकि आप ही ने दीवार उठाया। तो ये ब्लड कहां पर जाएगा? कमेंट्स करेंगे आप लोग, कमेंट्स करेंगे, तब तक मैं पानी पी लेता हूं। कमेंट्स करेंगे ये ब्लड कहां पे जाएगा? हाँ अतिथि तुम कब जाओगे बताइए। पल्मोनरी धमनी से फेफड़े तक जाएगा। सब्बास पूजा वर्मा जी, सब्बास। अब यहां पर ईश्वर ने क्या लगा दिया है, एक पाइप फिट कर दिया है, ठीक है, एक पाइप फिट कर दिया है। देखो ब्लड ऊपर भी नहीं जाएगा, ब्लड इधर भी नहीं आएगा, ब्लड इधर भी नहीं जाएगा, तो ये ब्लड किधर जाएगा समझना। अब यहां पर क्या है, यहां पर ध्यान समझना, यहां पर क्या है, ईश्वर ने क्या किया है, एक पाइप लगा दिया है। और इस पाइप कहां पर ये पाइप गई है, यहां पर। ये कहां पर आई है, दाहिने निलय पर। कहां पर आई है, दाहिने निलय में आई है, दाहिने निलय में, दाहिने निलय में गई है। और ये पाइप का दूसरा छोर कहां पर गया है, इस पाइप का दूसरा छोर हमारे लंग्स के पास गया है, हमारे फेफड़े के पास गया है। किसके पास गया है, फेफड़े के पास। अब ध्यान से कहानी सुनना। अब यहां पर मैंने आपको बताया कि यहां पर यह संकुचित हुआ, ठीक है, यहां पर यह संकुचित हुआ। दस मिनट बाद।
ये संकुचित जब होगा तो ये अशुद्ध रुधिर क्या होगा? ये अशुद्ध रुधिर इस पाइप के थ्रू क्या होगा? इस पाइप के थ्रू बाहर निकला और बाहर निकलकर कहां पर गया? बाहर निकलकर ये हमारे फेफड़े के पास चला गया। फेफड़े के पास क्यों गया? फेफड़े के पास इस वजह से गया है क्योंकि फेफड़ा ही वह अंग है जो जिसके पास ऑक्सीजन है। ये हमने कहा ना कि ये ऑक्सीजन युक्त रुधिर का वेट कर रही है। अब यहां पर ब्लड में क्या मिला दिया गया? ऑक्सीजन। और जब ब्लड में ऑक्सीजन मिल गया तो ब्लड कैसा हो गया? शुद्ध हो गया। यानी कि अब यहां से जो ब्लड निकलेगा, यहां से जो ब्लड निकलेगा वो कैसा ब्लड रहेगा? बोलिए भाई, वह शुद्ध रुधिर रहेगा। वो कैसा रुधिर रहेगा? वो शुद्ध रुधिर रहेगा, वो ऑक्सीजनेटेड रहेगा। अब फेफड़े ने इसमें क्या मिला दिया? ऑक्सीजन। अब फेफड़े ने ऑक्सीजन इसमें मिला दिया तो यह कैसा रुधिर हो गया? यह शुद्ध रुधिर में परिवर्तित हो गया। अब शुद्ध रुधिर अब कहां पर बढ़ेगा? अब शुद्ध रुधिर जो है अब दोबारा ये फेफड़े में एंट्री मारेगा। ये शुद्ध रुधिर कहां पे जाएगा? ये शुद्ध रुधिर दोबारा इस फेफड़े में क्या होगा? ये एंट्री मारेगा, एंट्री मारेगा, एंट्री मारेगा। और दोबारा एंट्री कैसे मारेगा? दोबारा एंट्री कैसे मारेगा? हमारे फेफड़े में, यानी कि हमारे बाएं आलिंद में नलिका होती है, ट्यूब होती है, और इस नलिका का नाम क्या है? इस नलिका का नाम है पल्मोनरी। इसका नाम क्या है? पल्मोनरी वेन्स नाम होता है, पल्मोनरी वेन्स। यानी कि आपने सही सुना, इसका नाम है फुफ्फुस सिरा। इसका नाम क्या है? फुफ्फुस सिरा। फुफ्फुस सिरा के द्वारा ये शुद्ध रुधिर आ गया। अब कहां पर आ गया? बाएं आलिंद में आ गया। कहां पर आ गया? बाएं आलिंद में आ गया। क्वेश्चन यह पूछा गया है कि यह बताओ कि ये अशुद्ध रुधिर को हमारे हार्ट से इस फेफड़े तक लेकर जाने वाली ये जो नलिका है, इस नलिका का क्या नाम है? इसका नाम है पल्मोनरी आर्टरी, पल्मोनरी आर्टरी। अब आप याद करिए पीछे की सारी चीजें, पीछे की सारी चीजें आप याद करिए, पीछे की सारी चीजें आप याद करिए। पल्मोनरी आर्टरी एकमात्र ऐसी आर्टरी होती है जिसमें शुद्ध रुधिर जाता है, और पल्मोनरी वेन्स एकमात्र ऐसा वेन्स होता है जिसमें शुद्ध रुधिर बहता है, और पल्मोनरी आर्टरी एकमात्र ऐसी आर्टरी है जिसमें क्या होता है? अशुद्ध रुधिर जाता है। तो आपने ये सीख लिया कि ये अपवाद कहां पर हैं, ये दाहिने आलिंद से फेफड़े के पास लेके जाता है और फेफड़े से ये रुधिर को कहां पर लेके आता है? बायां आलिंद। और दूसरी बात, आपने एक चीज और सीख लिया, क्या?
मनुष्य का जो रुधिर परिसंचरण तंत्र होता है वह बंद तथा दोहरे प्रकार का है। दोहरा मैंने बोला था, दोहरा क्यों बोला था? क्योंकि आपके हृदय में ब्लड कितनी बार आता है? दो बार आता है। कितनी बार आता है? दो बार आता है। तो एक बार देखिए इधर से आया, फिर निकल गया बाहर, अब फिर आ गया, और यहां पर जो ब्लड आया कैसा है? शुद्ध है। शुद्ध का मतलब ऑक्सीजन युक्त रुधिर है। बात समझ में आ गई होगी। अब यहां पे आगे की बात समझना, यह शुद्ध रुधिर क्या होगा? अब ये बायां आलिंद संकुचित होगा। जब ये बायां आलिंद संकुचित होगा तो क्या होगा? अब ये बायां आलिंद संकुचित होने पर ये जो शुद्ध रुधिर होता है ये द्विवलनी कपाट से होते हुए कहां पर आ जाएगा? बाएं निलय में आ जाएगा। कहां पर आ जाएगा? बाएं निलय में आ जाएगा, बाएं निलय में आ जाएगा। तो क्वेश्चन बन गया, बाएं आलिंद और बाएं निलय में पाया जाने वाला रुधिर कैसा है? तो आप बोलिएगा शुद्ध रुधिर है। कैसा है? शुद्ध रुधिर आ गया। लेकिन ये ऑक्सीजन युक्त रुधिर का काम यहां पर थोड़ी ना है, इसका कार्य तो हमारे शरीर की समस्त कोशिकाओं को है। ये बेचारी कोशिका तब से मरे जा रही है, तब से वेट कर रही है, तब से सूखी जा रही है, तब से हड़ताल पर है कि मैं कार्य नहीं करूंगी जब तक मेरे पास ऑक्सीजन युक्त रुधिर नहीं आएगा। और जब तक ऑक्सीजन युक्त रुधिर नहीं जाएगा तब तक ये कार्य नहीं करेगी। और ऑक्सीजन युक्त रुधिर कहां पर है? बाएं आलिंद में है। कहां पर है? बाएं आलिंद में है। तो अब ये ऑक्सीजन युक्त रुधिर कैसे उस कोशिका तक और कैसे हमारे शरीर की समस्त कोशिकाओं तक पहुंचेगा, इस चीज को समझने का प्रयास करना। अब ये संकुचित जब होगा, ये जब संकुचित होगा, कौन सा हिस्सा? बायां निलय। तो जब ये संकुचित होगा तो ये ऑक्सीजन युक्त रुधिर इधर नहीं जा सकता, ऊपर नहीं जा सकता। क्यों? क्योंकि द्विवलनी कपाट है, बाइकस्पिड वाल्व, और वाल्व से ब्लड हमेशा नीचे आ सकता है, ऊपर नहीं जा सकता। ये है सेप्टम, सेप्टम से इधर नहीं जा सकता। ये है पेरिकार्डियम, पेरिकार्डियम से इधर नहीं जा सकती। तो फिर ये ब्लड कैसे बाहर निकलेगा? जवाब दीजिए, कैसे बाहर निकलेगा? कैसे? Very good Shiv Prakash Yadav ji, महाधमनी के द्वारा। किसके? बहुत बढ़िया रूबी शर्मा जी, महाधमनी के द्वारा, यानी कि एओर्टा के द्वारा। किसके द्वारा? एओर्टा के द्वारा, महाधमनी के द्वारा। अब यहां पर ईश्वर ने एक पाइप फिट कर दिया है, ठीक है। थोड़ा सा मैं इसको हटा रहा हूं, थोड़ा सा इसको मैं हटा रहा हूं, समझने का प्रयास करने हैं, ठीक है, समझना। अब यहां पर इसको ध्यान समझना, यहां पर क्या है, एक ईश्वर ने पाइप फिट किया है, पाइप फिट किया है यहां पर, यहां पर, और इस पाइप का नाम क्या है, इस पाइप का नाम है महाधमनी। इस पाइप का नाम क्या है, महाधमनी। क्या नाम है, महाधमनी। महाधमनी को क्या बोलते हैं, एओर्टा बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एओर्टा। महाधमनी को हम क्या बोलते हैं, एओर्टा। महाधमनी के द्वारा यह शुद्ध रुधिर क्या होगा, बाहर निकल गया। अब शुद्ध रुधिर बाहर निकल गया महाधमनी। महाधमनी आगे चलकर, महाधमनी आगे चलकर और पतली पतली कई नलियों में बट गई। इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं धमनी। महाधमनी आगे चलकर बट गई धमनी में, धमनी आगे चलकर और भी पतली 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 नलिकाओं में बट गई, जिसको धमनिकाएं कहते हैं, जिसको धमनिकाएं कहते हैं, जिसको आर्ट्रियोल्स कहा जाता है। और ये आर्टियोल्स जो है, इस बेचारी पगली जो वेट कर रही है ऑक्सीजन युक्त रुधिर को, इसको पहुंचा देने का कार्य करती है, इसको पहुंचा देने का कार्य करती है। तो पहले महाधमनी से बाहर निकली, महाधमनी धमनी और धमनी धमनिकाओं में, और धमनिकाओं ने पहुंचा दिया कोशिकाओं के पास में। जैसे खेत में अगर एक कोई क्यारी होती है, अगर गांव से आप जुड़े होंगे तो एक क्या क्यारी में पानी अगर पहुंचाना होता है तो एक मुख्य नली होती है, मुख्य नलिका होती है, मुख्य नाली होती है। वो नाली आगे चलकर और पतली पतली नालियों में बट जाती है, और फिर वो पतली पतली नालियां और भी पतली पतली नालियों में खेतों में जाकर बट जाती हैं। ठीक उसी प्रकार से महाधमनी है, महा इस वजह से है क्योंकि हमारे शरीर में पाई जाने वाली सबसे बड़ी धमनी का नाम क्या होता है, सबसे बड़ी धमनी का नाम महाधमनी होता है। इसको हम क्या बोलते हैं, एओर्टा कहते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं, एओर्टा कहा जाता है। तो एक बार पुनः सारी चीजों को मैं दो मिनट के अंदर अंदर कंक्लूड करता हूं, समझना। शरीर की समस्त कोशिकाओं से अशुद्ध रुधिर अग्र महाशिरा और पश्च महाशिरा के द्वारा दाहिने आलिंद में आया। इसके पश्चात ट्राइकस्पिड वाल्व से होते हुए ये दाहिने निलय में आया। उसके पश्चात ये पल्मोनरी आर्टरी से होते हुए फेफड़े के पास गया। उसके पश्चात पल्मोनरी वेन्स के थ्रू जो है ये बाएं आलिंद में आया। उसके पश्चात द्विवलनी कपाट से होते हुए बाएं निलय में आया। फिर महाधमनी धमनी धमनिकाओं से होते हुए कोशिकाओं के पास पहुंच गया। ठीक है, पहुंच गया। ठीक है, तो ये बात आपने समझ लिया। तो आशा करता हूं कि ये human Heart बेहतरीन लगा होगा। बहुत आज आप लोगों ने मेहनत करवाई हमसे, बहुत ज्यादा एनर्जी आपने हम, हमारा लिया, लेकिन निश्चित रूप से आपने बहुत कुछ सीखा है, ठीक है। तो कल मैं इसको सिस्टमैटिक वे से लिखवा दूंगा और इसके बाद सिस्टोल क्या होता है, डायस्टोल क्या होता है, और ये जो दिल की धड़कन होती है, धड़कन क्या होती है और ये धड़कन क्या कहती है, है ना। आपने वो डायलॉग सुना होगा ना कि जिसमें सुनील शेट्टी जी ने शिल्पा शेट्टी जी की धड़कन क्या कहती है उसको सुन लिया था, तो वो धड़कन क्या कहती है उस पर बात करूंगा। पेसमेकर क्या होता है, एस ए नोट क्या होता है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ क्या होता है, अभी बहुत ढेर सारी चीजें इसके अंतर्गत पढ़ी है। फिलहाल आज मैंने फंक्शन आपको बता दिया, ठीक है, मैंने आपको फंक्शन बता दिया। किडनी करता है, किडनी करता है रवि प्रकाश वर्मा जी, ठीक है। तो आज मैंने कार्य कैसे करता है ये मैंने आपको बता दिया। तो जितने भी लोग हैं एक बार जरूर कमेंट्स करके ये बताने का कोशिश करिएगा कि कैसी रही क्लास और कैसा लगा आपको ये सेशन। थैंक यू, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।